है है यह दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग और यह हमारा सरना दिदी का घर जो नया वाला लिये हैं और यह है आप देख सकते हैं यह है ड्रोइंग रूम और वो है कमरा और ड्रोइंग रूम के साथ कि आप ही है किचें जिसमें कि आपी दूदू बोल रहे हैं और आप देख सकते हैं किचें कितना छोटा है बट पैस्ट है और यहां पर देख सकते हैं फ्रीज हैं और यह कुलर है और यह बात्रूम है जो कि मैं आपको लाइट चला देता हूं आप देख सकते हैं यह बात्रूम और ठोले टेक्शाथ और यह है यहां पर भी नहाने के लिए हैं यहां पर मोटर लगा हुआ है और यह छट का रास्ता जो कि आप छट पर जा सकते हैं और यह हैं हमारी प्यारी सी सिस्टर यह है रूम अभी शेटिंग नहीं हुआ है तीरे दीरे और शेटिंग करना है अभी समान कुछ काफि कम है और दीरे दीरे आएगा समान तो अभी तो सु donuts बात है देरे देरे सब कुछ आएगा फिर उसके बाद एक और आपके लिए नई वीडियो जब हम लुद्यान आएंगे तो आपको दुबारा से एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए और और ये है गली कि जो कि देख सकते हैं दोनों साइड से रास्ता हैं बाहर आप जा सकते हैं इधर से भी और इधर से भी तो चलते हैं वीडियो करते हैं समाप्त और मेरी वीडियो अच्छे लेगे तो लाइक सेड्स और सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आपके पास जो भी वीडियो बना उसके नौटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए जैहिन बंदे मातरम जैशी राम नमस्ते दोस्तो हो तो कैसे हैं आप लोग यह हैं हमारे फूफा जी जो की बहुत ही अच्छे हैं और मैं इनके साथ थोड़ा मसती कर रहा हूँ और मेरा फूफा जी भी बहुत हाशी मजाग करने वाले हैं तो सायद आपको भी अच्छे लगेंगे और देखी सकते हैं आप पहले फूफा पहले बहुत कमजोर था आप तो सही हो गए मेरे फूफा के चेरे पर बहुत स्माइल है और मुझे बहुत खुशी मिला और जो ये घर लिये हैं उनको भी बहुत खुशी है कि उनका सपना एक पुरा हो गया और हमें भी बहुत गर्ब फिल हुआ कि लुद्याना में हमारा फूफा जी ने अपना मकान ले लिये हैं झाल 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 झाल